Welcome to my YouTube channel world literature. आज जो टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो है Dracula novel by Bram Stoker. Bram Stoker का ये gothic novel है जिसको आज हम डिस्कस करने वाले हैं। इसमें horror एलिमेंट्स भी मिलेंगे, supernatural एलिमेंट्स भी मिलेंगे, वैम्पायर भी हमें इसमें जो है वो मिलेंगी एंड विमेन वैम्पायर जो है वो हमें इस नॉवल में मिलेंगी। वो स्टूडेंट्स, वो रीडर्स जिनको जो है वो gothic नॉवेल्स बहुत पसंद है, horror स्टोरीज जो है वो लाइक करते हैं, वो इस नॉवल को जो है वो बहुत ज़्यादा इंजॉय करेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अपने नॉवल का इंट्रोडक्शन देखते हैं, then writer को एंड इसके characters को, स्टोरी को जो है वो डिस्कस करेंगे। Dracula novel जो है इसको 1897 में जो है वो लिखा गया था एंड ये gothic horror novel है जिसमें जो है वो हमें सारे supernatural एलिमेंट्स मिलेंगे एंड ये एक एपिस्टोलरी नॉवल है। एपिस्टोलरी नॉवल उसको कहते हैं जो कि लेटर्स की शेप में लिखा हो, जो कि डायरी में लिखा गया हो या फिर न्यूज़पेपर के जो आर्टिकल्स हैं उसमें लिखा गया हो और then उसको जो है वो कंबाइन किया जाए, ऐसे नॉवेल्स को एपिस्टोलरी नॉवल कहा जाता है। एंड ये जो आज का नॉवल Dracula हम डिस्कस कर रहे हैं ये भी एपिस्टोलरी है। फर्दर जो है वो अपने राइटर को डिस्कस करते हैं। Bram Stoker की बर्थ हुई थी 8 नवंबर 1847 में एंड इनकी डेथ हुई थी 20 अप्रैल 1912 में। आयरिश ऑथर थे एंड इनका जो वर्क है 1897 में आया Dracula, इसकी वजह से ही ये फेमस थे। नॉवल की स्टोरी को स्टार्ट करने से पहले अगर हम जो है वो इसका बैकग्राउंड देखें तो बैकग्राउंड में जो है वो विक्टोरियन एरा जाता है। विक्टोरियन एरा में जो कि बहुत ज़्यादा पॉलिटिकल एंड सोशल चेंजेस जो है वो हो रहे थे एंड वही चीज़ जो है वो हमें इस नॉवल में भी जो है वो मिलती है। फर्दर जो है वो हम अपने characters को एंड स्टोरी को साथ साथ जो है वो डिस्कस कर लेते हैं। Dracula जो नॉवल है ये स्टार्ट इस तरह से होता है कि एक यंग लॉयर होता है जिसका नाम होता है जोनाथन हार्कर। अब ये जो हार्कर है ये बुदापेस्ट से जाता है ट्रांसिल्वेनिया, वहाँ पे ये जो है वो एक कैस्टल में जाता है और काउंट Dracula से मिलता है। काउंट Dracula से इसने इसलिए मिलना होता है क्योंकि काउंट Dracula ने लंदन में कुछ प्रॉपर्टी जो है ना वो बाय की होती है एंड उसी के सारी जो है ना वो कैलकुलेशंस करने के लिए और आपस में बिजनेस को डिस्कस करने के लिए हार्कर जो है वो काउंट Dracula से मिलने के लिए इसके टाउन Dracula में जो है ना ये जाता है। काउंट Dracula ने जहाँ पे अपनी प्रॉपर्टी जो बाय की थी वो लंदन में की थी, जिसको कारफैक्स जो है ना वो कहा जाता है। हार्कर जब यहाँ पे पहुँचता है तो टाउन के लोग इसको बताते हैं कि तुम जहाँ पे जा रहे हो काउंट Dracula से मिलने, वहाँ पे जो बहुत सारे जो है ना वो सुपरस्टिशियस एलिमेंट हैं, वो प्लेस जो है वो सेफ़ नहीं है, वहाँ पे जो है ना बहुत सारे ख़तरात भी तुम्हें हो सकते हैं एंड वहाँ पे जो ये भी कहा जाता है कि कुछ gothic एलिमेंट्स भी हैं, horror ई टी सी, इस टाइप की जो स्टोरीज़ है ना वो हार्कर को जो है वो सुनाई जाती हैं। हार्कर सुनता है बट ना बहुत ज़्यादा इन चीज़ों को बॉदर नहीं करता है और अपनी जर्नी को जो है ना वो कंटिन्यू रखता है। अब जब ये पहुंचता है ना कैस्टल के पास तो इसे एक स्ट्रेंज ड्राइवर आता है, वो पिक करता है और इसे जो है ना वो काउंट Dracula की कैस्टल तक जो है वो पहुंचा देता है।
हार्कर को स्लोली रियलाइज़ होना स्टार्ट होता है कि Dracula जो है ना वो इनफैक्ट वही स्ट्रेंज ड्राइवर था जो कि मुझे वहाँ से पिक करने के लिए आया था और उसने मुझे कैस्टल में जो है ना वो छोड़ा था। देन हार्कर और चीज़ें भी नोटिस करता है कि यहाँ पर जो है ना मुझे ऐसा लगता है कि मैं जो है ना वो एक जेल में रह रहा हूँ और काउंट Dracula ने मुझे यहाँ पे कैद करके रखा हुआ है। फिर वो और चीज़ें यहाँ पे नोटिस करता है। जो काउंट Dracula है ना वो यहाँ पे विंडो में से जा रहा था और ऐसे लगता है कि वो जैसे ना लिजर्ड की तरह उस तरह जा रहा था, मीन्स कि वो एक नॉर्मल ह्यूमन बीइंग नहीं लगता है। और एक और चीज़ उसको अजीब यहाँ पे लगती है कि Dracula जो है वो इस कैस्टल में सिर्फ अकेला रहता है और जो काउंट Dracula है वो ये भी इसको नोटिस करता है, वो कभी Dracula में चेंज हो जाता है और कभी जो है वो Dracula बैट में जो है वो चेंज हो जाता है। तो ये बहुत सारे जब ये चेंजेस देखता है तो ये डर जाता है। और दिन की एक रात जो है वो हार्कर के पास वैम्पायर जो विमन है जिसको हम गोस्ट कह सकते हैं वो आती हैं और उसे कहती हैं कि हम तुम्हारा जो ब्लड है ना वो उसको पीना चाहती हैं। इतने में जो है ना वो Dracula आ जाता है और उस आगे बताता है कि हार्कर जो है वो मेरा है और वो हार्कर को अपने साथ जो है वो बेडरूम में ले जाता है। हार्कर देन डिसाइड करता है कि यहाँ पे जो है ना वो बहुत चीज़ें जो हैं वो रॉन्ग हैं या फिर बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो स्ट्रेंज हो रही हैं। फिर एक दिन ये नोटिस करता है कि Dracula जो है ना वो एक वुडन बॉक्स में जो है ना वहाँ पे सोता है उस खुद को सेफ रखने के लिए और जो उसकी supernatural पावर है उसको सेफ रखने के लिए वो इस बॉक्स का यूज़ करता है। और इसमें जो अर्थ होती है या फिर जो सॉइल होती है वो बहुत होली है एंड वो इस पर्पज़ के लिए जो है ना वो यूज़ की जाती है। हार्कर जब ये सब कुछ देखता है तो वो Dracula को मारने की कोशिश करता है। अब वो Dracula को मार नहीं सकता है क्योंकि Dracula के अंदर supernatural एलिमेंट्स बहुत ज़्यादा था या फिर उसके पास जो supernatural पावर थी वो बहुत ज़्यादा थी, बट वो उसको थोड़ा सा हार्म पहुंचाता है Dracula को, वो भी सुपरफिशली, लेकिन Dracula जो है वो सेफ रहता है हार्कर से। उसके बाद हार्कर जो है ना वो डिसाइड करता है कि मुझे जो है ना अब यहाँ से भाग जाना चाहिए। हार्कर विंडो में से भागता है और अपनी फियांसे मीना से मिलने के लिए जो है ना वो चला जाता है और साथ में जो है ना वो अपनी जर्नल या फिर इसकी जो डायरी थी जिसमें हर चीज़ इसने नोट की थी इस कैस्टल में वो कैसे पहुंचा और वो कैसे Dracula से मिला और Dracula खुद क्या है, वो एक्चुअली में ह्यूमन बीइंग की तरह दिखता ज़रूर है बट वो ह्यूमन नहीं है, इंसान नहीं है, वो एक गोस्ट है। वो कभी कोई शेप ले लेती है, कभी कोई शेप जो है ना वो ले लेता है। तो वो अपनी फियांसे को ये सब कुछ बताना चाहता है और हार्कर जो है ना वो मेंटली बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो चुका होता है इन सब सिचुएशन से, तो इसलिए यहाँ से जो है ना ये भाग जाता है। यहाँ तक हार्कर और काउंट Dracula की स्टोरी चलती है। अब इसके बाद मीना और उसकी फ्रेंड की स्टोरी जो है ना वो स्टार्ट हो जाती है। मीना जो है ये हार्कर की फियांसे है और मीना अपनी फ्रेंड लूसी के साथ जो है ना वो पिकनिक पे जाती है, वेकेशन पे जाती है और ये विट बाय वेकेशन जाते हैं जो कि इंग्लिश पोर्ट है। मीना एंड लूसी जब अपनी वेकेशंस पे होती हैं तो मीना नोटिस करती है कि लूसी का बिहेवियर जो है ना वो चेंज होना शुरू हो गया है। वो रात को चलना शुरू कर देती है, मीन्स कि वो नींद में चलना शुरू कर देती है लूसी।
और वो इवन कि ये भी देखती है कि लूसी जो है ना वो रॉक के पड़ी हुई है और उसके ऊपर ना कोई शेडो है, तो उसको जो है ना वो बहुत स्ट्रेंज फील होता है मीना को। मीना जो है वो लूसी को उठाकर अपने कैंप में ले जाती है एंड वहाँ पे लूसी की कंडीशन जो है ना वो ख़राब होना शुरू हो जाती है। इसको फीवर हो जाता है एंड इवन इसकी कंडीशन दिन ब दिन जो है वो बिगड़ती जा रही थी। मीना बहुत परेशान होती है और इसी परेशानी में ये कुछ लोगों को अपने पास बुलाती है। मीना कॉल करती है आर्थर को, सीवर्ड को एंड मॉरिस को। आर्थर जो कि नोबल मैन है और ये लूसी का फियांसे था। सीवर्ड जो है वो एक डॉक्टर है और ये चीफ ऑफ लंदन भी था अजाइलम का। एंड नेक्स्ट करेक्टर है मॉरिस का जो कि टेक्सास मैन है। अब ये इन तीनों को बुलाती है। ये इन तीनों का प्रपोजल जो है ना वो लूसी के लिए आया था, लेकिन लूसी इनमें से जो है वो आर्थर आर्थर को चूज़ करती है। मीना इन सबको बुला लेती है ताकि जो है ना वो इसकी हेल्प करें, क्योंकि लूसी की जो कंडीशन है वो दिन ब दिन जो है वो बिगड़ती जा रही है। और अब लूसी के सीवर्ड एंड मॉरिस दोनों जो फ्रेंड्स हैं और आर्थर जो है वो लूसी का फियांसे है। अब सीवर्ड जो है ना वो जब लूसी की आगे कंडीशन देखता है तो वो रियलाइज़ करता है कि ये कंडीशन समझना बहुत मुश्किल है कि पता नहीं लूसी को एक्चुअली में हुआ क्या है। तो ये करता है कॉल एक फॉर्मर प्रोफेसर अब्राहम वैन हेल्सिंग को। अब अब्राहम वैन हेल्सिंग आते हैं और वो लूसी को आकर ना चेक करते हैं। अब वो जब लूसी को आकर चेक करते हैं तो वो कुछ ना हद तक समझ जाता है कि लूसी का प्रॉब्लम जो है वो क्या है। उसके बाद क्या होता है कि लूसी का रात को ब्लड जो है ना वो कम होना शुरू हो जाता है, क्योंकि लूसी के ऊपर जो है ना वो कुछ शेडोज से जिन्होंने लूसी को कंट्रोल किया हुआ था इसकी सोल को, और वो लूसी का ब्लड सक कर रहे थे। अब क्या होता है कि Arthur, Morris, Helsing and Seward हर रात अपना ब्लड जो है वो लूसी को देते हैं, क्योंकि लूसी का जो ब्लड है वो कुछ गोश्त थी वो सक कर रही थी और जिससे लूसी का ब्लड दिन ब दिन जो है वो कम होता जा रहा था। इवन के इन सब की जो सप्लाई थी ब्लड की वो भी कम पड़ रही थी लूसी की ज़िंदगी के लिए, क्योंकि लूसी का ब्लड बहुत तेज़ी से जो है वो कम हो रहा था। असल में लूसी को बाइट किया था उसी काउंट ड्रैकुला ने, जिससे मिलने के लिए हार्कर गया था उस कैस्टल में। अभी सभी लोग जो है लूसी को सेव करने की बहुत ट्राई करते हैं। इवन के वैन हेल्सिंग ने जो है ना वो गार्लिक इसके रूम में रखने का कहा होता है लूसी का, क्योंकि इससे लूसी को जो है ना वो सेफ रखा जा सकता है gothic एलिमेंट से, supernatural पावर से। अब क्या होता है कि लूसी को मद, लूसी की जो मदर है ना उसको पता नहीं होता कि गार्लिक जो है ना वो यहाँ क्यों रखा हुआ है लूसी के रूम में। तो वो उसकी मदर जो है वो गार्लिक को उठाकर जो है ना वो बाहर रख देती हैं। अब क्या होता है कि लूसी के रूम में जो है ना वो कुछ वॉल्व्स आ जाते हैं और वो अटैक करते हैं। जब लूसी की मदर देखती है कि वॉल्व्स ने जो है ना उसकी डॉटर पर अटैक कर दिया है तो उससे जो है ना वो शॉक लगता है लूसी की मदर को और उनकी जो है ना उसी टाइम पे डेथ हो जाती है। Then wolves जो है वो लूसी पर भी अटैक करते हैं, लूसी की भी जो है ना वो डेथ हो जाती है।
उसके बाद जो है वो स्टोरी फर्दर मूव करती है एंड मीना जो है ना वो बुदापेस्ट में होती है, हार्कर का ख्याल रख रही होती है, क्योंकि हार्कर जब से जो है वो काउंट Dracula के कैस्टल से वापस आया है, इसका नर्वस ब्रेकडाउन हो गया था, मेंटली डिस्टर्ब था, तो ये उसका ख्याल रखने के लिए बुदापेस्ट में थी। और जब मीना एंड हार्कर भी ये इंसिडेंट सुनकर जो है ना वो इंग्लैंड वापस आ जाते हैं, और जब ये इंग्लैंड वापस आते हैं तो उसके बाद ये सारा ग्रुप जो है ना वो प्लान करता है कि हमें जो है ना वो इस काउंट Dracula को अब पकड़ना होगा। एंड इवन कि ये चीज़ भी इनको प्लान करना पड़ती है कि लूसी जिसकी डेथ हो चुकी है बट एक्चुअली में उसकी डेथ नहीं हुई है, वो बच्चों की ग्रेव्स पे जाती है और उनका ब्लड जो है ना वो सक कर रही है, वो भी उसके अंदर भी जो है ना वो gothic पावर्स जो हैं वो आ चुकी हैं, या फिर हम ये कह सकते हैं कि वो भी एक गोस्ट जो है वो बन चुकी है। तो अब ये क्या करते हैं सारा ग्रुप, पहले तो जो है ना वो लूसी को पकड़ते हैं, लूसी को पकड़ के उसका जो थ्रोट है उसको कट करते हैं, उसका हेड जो है वो सेपरेट कर देते हैं। उसके बाद लूसी की फाइनल जो है ना वो डेथ होती है और इनका ये जो मिशन है वो ख़त्म होता है। नेक्स्ट टारगेट इस ग्रुप का ये होता है कि इन्हें अब काउंट Dracula को पकड़ना है, क्योंकि काउंट Dracula की वजह से ही लूसी की जो है वो डेथ हुई है एंड इवन के पता नहीं अब और कितने लोगों की जो डेथ है वो काउंट Dracula की वजह से होगी, जो कि एक गोस्ट है। अब मीना की जो हेल्थ है वो भी ख़राब होना शुरू हो जाती है। अब ये सारा जो ग्रुप है वो सीवर्ड के जो अजाइलम है उसमें होते हैं और वहाँ पे जो सीवर्ड की जो कन्वर्सेशन है वो रेनफील्ड से होती है। अब ये जो रेनफील्ड है ये जो है ना कुछ एनिमल्स को खाता है और इसकी ना ये थॉट्स हैं या फिर इसकी डिज़ायर है कि जिन एनिमल्स को ये खाता है उनकी पावर भी जो है ना वो इसके पास आ जाए। अब रेनफील्ड जो है ना वो क्या करता है कि Dracula को यहाँ का पता बता देता है या फिर Dracula को यहाँ अंदर आने की जो है ना वो परमिशन दिलवा देता है किसी ना किसी तरह से। अब सीवर्ड और बाकी सारा जो ग्रुप है ये इस अजाइलम में ही थे कि चीख की आवाज़ आती है। जब चीख की आवाज़ आती है तो ये देखते हैं कि काउंट Dracula है उसने जो है वो मीना को पकड़ा हुआ है और मीना को जो है ना वो फोर्स कर रहा है कि वो अपना ब्लड जो है ना वो खुद ही सक करे और अपनी आर्म पे जो है ना वो बाइट करे। अब इस सारी सिचुएशन को देखते हुए पूरा ग्रुप डिसाइड करता है कि हमें जो है ना वो काउंट Dracula को पकड़ना है। अब ये ट्रिप अपना अरेंज करते हैं और मीना को अपने साथ लेकर जाते हैं क्योंकि मीना के अंदर वही ब्लड है जो कि Dracula के अंदर भी है और इस तरह से वो मीना को जो है ना वो वैन हेल्सिंग हिप्नोटाइज करेंगे और उससे जो है ना वो काउंट की जो असल लोकेशन है वो पता लगाएंगे और उसका जो है ना ये मर्डर करेंगे। इस ग्रुप को पता चलता है कि काउंट के पास 50 बॉक्सेस हैं और 50 बॉक्सेस में उसने जो है ना वो होली अर्थ को रखा हुआ है। उसमें इसलिए उसने रखा है जिससे उसकी जो supernatural पावर्स हैं वो और बढ़ जाएंगी और वो खुद को जो है ना वो सेव भी रख सकता है और ये सब जो है ना वो अपने कैस्टल में लेकर जा रहा है। अब ये ग्रुप उन 49 बॉक्सेस को जो है ना ये ढूंढता है और उसमें से फोर्टी नाइन को तो ये ख़त्म कर देते हैं, डिस्ट्रॉय कर देते हैं और एक बॉक्स जो है ना बच जाता है। फिर वो जज करते हैं कि ये बॉक्स जो है ना ये अपनी कैस्टल में ले गया है। फिर ये जो है ना वो काउंट की असल लोकेशन जो है वो उसको ट्रेस करते हैं एंड वहाँ पे जाते हैं और काउंट का जो है ना ये मर्डर करते हैं। उसका भी जो हेड है वो उसकी बॉडी से सेपरेट करते हैं, तभी जाकर जो है ना वो काउंट की जो है डेथ होती है। नॉवल के एंड पे जो है वो हार्कर बताता है कि उसका और मीना का एक चाइल्ड है और उसका नेम जो है उन्होंने मॉरिस के नेम पर रखा है, क्योंकि मॉरिस की भी उस टाइम पे डेथ हो गई थी जब काउंट Dracula को इन्होंने मारा था। एंड सीवर्ड और आर्थर जो है वो उन्होंने अब शादी कर लिया और वो अपनी लाइफ में जो है वो स्टेबल हैं। बट हार्कर एक और चीज़ कहता है कि इन्होंने जो नोट्स सारे रखे थे या फिर इनके पास जो लेटर्स थे या फिर जो भी इवेंट्स इन्होंने खुद देखे थे उनका इन्होंने एक रिकॉर्ड रखा था, लेकिन इस स्टोरी पे जो है ना कोई बिलीफ नहीं करता है। एंड इवन के इनके पास जो है वो सारे प्रूफ्स भी हैं कि काउंट Dracula था और इन्होंने उसको कैसे मारा है, बट ये इस चीज़ को लेकर थोड़ा वरीड था हार्कर। एंड यहाँ पे जो ये नॉवल है वो एंड हो जाता है। gothic novel था जिसमें जो है वो supernatural एलिमेंट्स थे। काउंट Dracula जो है वो इसमें मेन गोस्ट थी जो कि हर किसी को जो है ना अपना निशाना बनाती है, जिसमें पहले लूसी आ जाती है, उसके बाद मीना आ जाती है एंड लास्ट पे इवन के अब वो अपनी डेथ के पास बहुत होता है काउंट Dracula, वो मॉरिस को भी नहीं छोड़ता है और उसकी भी जो है ना वो डेथ हो जाती है। सबको टारगेट करने के बाद काउंट Dracula की खुद की भी जो है ना वो डेथ हो जाती है। आई होप कि जो स्टोरी है वो आपको समझ आई होगी। जिनका जॉनर gothic literature फेवरेट है उनको ये स्टोरी जो है वो बहुत इंटरेस्टिंग लगेगी एंड जो gothic नॉवेल्स बिल्कुल नहीं पढ़ते हैं उनको थोड़ी सी जो है ये बोरिंग भी लग सकती है एंड डिफ़िकल्ट भी जो है वो लग सकती है, बट बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट नहीं है। जस्ट पहले हार्कर एंड काउंट की स्टोरी चलती है, उसके बाद मीना एंड लूसी की स्टोरी चलती है एंड देन लूसी एंड पूरा ये जो ग्रुप है इनकी स्टोरी चलती है। तो इस तरह थ्री पार्ट्स में जब आप इस नॉवल को डिवाइड करेंगे तो आप इसको अच्छे से अंडरस्टैंड कर सकते हैं। वीडियो को लाइक और शेयर और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching my channel.